हाई मैं हो तुशाबा और आप देख रहें फंडू कंटेंट जब से तनुश्री दत्ता ने अपनी हाश्टाग मेटू वाली स्टोरी सभी के साथ शेयर करी है तभी से राखी सावन्त और तनुश्री दत्ता के पीच में एक लफजों का वार चालू हो चुका है जो चाले हुआ था राखी सावन्त से जब उन्होंने अपने घर पर प्रेस कॉंफरेंस रखकर तनुश्री दत्ता को जूटी और एक ड्रग एडिक्ट धलाया था इसी बात का जवाब देते हुए तनुश्री दत्ता ने राखी सावन पर मान हानी का केस दर्ज किया और साथी साथ 10 करोड रुपे भी मांगे इसी के जवाब में राकी सावन ने फिर से एक प्रेस कॉंफरेंस रखी थी अपने घर पर जहाँ पर राकी सावन ने ये कहा था कि तनुश्री गत्ता ना ही एक ड्रग एडिक्ट है पर साथ ही साथ तनुश्री गत्ता ने राकी सावन को रेव पार्टीज में ले जाकर राकी सुन रहे है राकी सावन ने तनुश्री तत्ता पे ये इलजाम लगाया है कि तनुश्री तत्ता ने राकी सावन का रेप किया है इसी बात पे तनुश्री तत्ता ने जवाब दिया कि मैं तो इसे जानती तक नहीं हो ठीक से मेरी और इसकी बात सिर्फ एक ही बार हुई थी 2009 प और उनकी ये बात मैं बहुत ही ज्यादा अच्छे से अमल करती हूं। इसी वज़े से मैं ऐसे घंदे, कवार, डाउन मार्केट, कारेक्टर लेस, पॉफर्टेड लोग यानि की राकी सावन जैसे लोगों से दोस्ती नहीं करती। इसके बाद जब तनुशी तत्ता को ये सवाल पूछा गया कि राकी सावन ने आपको एक लेस्बियन बुलाया है। और साथ ही साथ ये भी कहा है कि तनुशी तत्ता अंदर से मर्द है क्योंकि उन्हों ने अपना सर मुंडवाया था। इस पर तनुशी तत्ता ने जवाब द कि हिंदू और बुद्धिस रिवाजों के अरुसार जब एक इंसान दिक्षा यानि की योगिक साधना में चला जाता है तब वो अपना पूरा समर्पन अपने भगवान को कर देता है। और इसी के अनुसार उसे अपने बाल भी मुंडवाने होते है। राकी सावन ने यह आपको सबसे पहले पता चलेगा फंडू कंटेंट पे। इसलिए फंडू कंटेंट को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर दिजिए।